नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mahadev Yogi पर। आज की वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषय के ऊपर बात करने वाले हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे नहाने का सही तरीका, क्योंकि 90% लोग गलत तरीके से नहाते हैं। मैं तो ये कहूँगा 90 से भी ज़्यादा, लगभग 99% लोग जो है वो सही तरीके से नहाते नहीं है। नहाना हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण भाग है, हमारी दिनचर्या का एक इम्पोर्टेंट हिस्सा है। लेकिन अगर आप सही तरीके से नहाते हैं तो उसके कई सारे फायदे हैं, लेकिन आप गलत तरीके से नहाते हैं तो उसके कुछ नुकसान भी हैं। और जाने अनजाने में न चाहते हुए आदत लगी हुई है, इसलिए सही तरीके से नहाने का ढंग हमें पता नहीं है, इसलिए इन कारणों की वजह से हम गलत तरीके से नहाते हैं। उसके कुछ नुकसान भी हमें होते हैं, लेकिन हम कभी उसकी तरफ ध्यान ही नहीं देते, क्योंकि सही तरीके से कैसे नहाना चाहिए ये हमें पता ही नहीं है। तो चलिए जानते हैं सही तरीके से कैसे नहाया जाता है। लगभग क्या होता है कि हमारा जो नहाने का तरीका है, अब इसमें दो चीज़ें होती है। एक तो गर्म पानी से कुछ लोग नहाते हैं, कुछ ठंडे पानी से नहाते हैं। कुछ सोचेंगे गर्म पानी से नहाने से ये फ़ायदे हैं, ठंडे पानी से नहाने के ये ये फ़ायदे हैं। तो दोनों के फ़ायदे नुकसान अपनी जगह अलग-अलग है, लेकिन तरीका कैसे होना चाहिए। जब भी आप नहाने के लिए जाते हो, चाहे ठंडे पानी से नहा रहे हो या गर्म पानी से नहा रहे हो, आप दंत धावन करके यानी कि ब्रश करके जब आप नहाने के लिए जाते हो तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि बाल्टी में गर्म पानी है, सीधा मग्गा भर के सिर के ऊपर डालेंगे और शरीर को गीला करके फिर साबुन लगा के इस प्रकार से नहाना शुरू कर देते हैं। कुछ लोग ठंडे पानी से नहाते हैं, वे भी इसी प्रकार से सीधा ठंडे पानी का मग्गा उठाया सिर के ऊपर डाल दिया। शावर भी लेते हैं तो सीधा ऊपर से सिर के ऊपर डाल देते हैं। लेकिन ये तरीका जो है ना वो बहुत गलत है। कभी भी इस प्रकार से आपको नहीं नहाना चाहिए। इस प्रकार से अगर आप नहाते हैं तो आपको सर्दी जुकाम होगा, नर्वस सिस्टम से संबंधित प्रॉब्लम आएगी, ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी। अगर आपको नहीं भी है तो आगे जाके भविष्य में आ सकती है। ये तरीका जो है पूरी तरह से गलत है। अगर आप नहाने जाते हो तो आपका जो नहाने का तरीका है वो ऐसे होना चाहिए कि पैरों की तरफ से आपको नहाना स्टार्ट करते हुए सिर की तरफ अंत में जाना चाहिए। अगर आप गर्म पानी या ठंडा पानी किसी से भी नहाते हो, मग्गे में पानी लेकर पहले आप पैरों के ऊपर डालिए, पैर को धो लीजिए, उसके बाद आप अपने बॉडी के ऊपर, हाथों के ऊपर, यानी कि गले के नीचे वाली बॉडी को आप पहले धोना है, उसके ऊपर पानी डालना है और सबसे लास्ट अंत में अपने सिर के ऊपर पानी डालना है। और ऐसा करने से भी पहले एक चीज़ करनी कि जैसे नहाने के लिए आप जाके बैठते हैं तो पहले जो जिस टेम्परेचर वाले पानी से आप नहाने वाले हो उस पानी को दो घूंट अपने मुंह में भरिए और वहीं पर भर के रखिए, उसको थूकना नहीं है या निगलना भी नहीं, वहीं पे मुंह पे रहेगा। उसके बाद आप नहाना स्टार्ट कीजिए। पहले पूरे शरीर को आपको गीला कर देना है और उसके बाद लास्ट में अपने सिर को गीला कर देना है। क्योंकि होता क्या है कि जैसे आपने ठंडे पानी का मग्गा उठा के अपने सिर के ऊपर डाल दिया तो यहाँ का जो एरिया होता है ना वो बहुत सेंसिटिव होता है। यहाँ के जो नर्व होते हैं बहुत सेंसिटिव होते हैं। जैसे उनके एकदम से हिट वाला पानी या ठंडा पानी, अलग टेम्परेचर वाला कोई भी चीज़ जा लग जाती है ना, तो वो सेंसिटिव एरिया होता है, इसलिए वो डैमेज कर देता है आपके नर्वस सिस्टम को या नुकसान पहुंचा देता है। शरीर में एकदम से झटका सा लग जाता है, बदलाव सा आ जाता है और ऐसे समय में भी आपके शरीर में वात दोष बढ़ जाता है, आपके नर्वस सिस्टम को नुकसान पहुंच जाता है। इसलिए कभी भी डायरेक्ट पानी सिर के ऊपर नहीं डालना है। अगर आप शावर भी लेते हैं तो सिर को पहले हटाकर पूरी बॉडी को गीला होने दीजिए, लास्ट में सिर के ऊपर पानी को आने दीजिए। तो ये है सही तरीका नहाने का। ऐसा नहीं किया। और बहुत सारा आप खुद सोचिए कि आप कैसे नहाते, आप कमेंट करके बताइए मुझे कि आप कैसे नहाते थे और अब कैसे नहाएंगे। कि पैरों से स्टार्ट करते हुए लास्ट में सिर में पानी डालना है और हो सके तो ठंडे पानी से नहाइए, नॉर्मल टेम्परेचर वाले पानी से नहाइए, वो ज़्यादा आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है। आगे आने वाली वीडियोज़ में मैं ठंडे पानी से क्यों नहाना चाहिए या गर्म पानी से किसे नहाना चाहिए, ठंडे पानी से किसे नहाना चाहिए, इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। क्योंकि हर एक व्यक्ति की प्रकृति अलग होती है, हर एक व्यक्ति का बीमारियां अलग-अलग होती है, उनके अनुसार वात पित्त कफ इन प्रकृति के अनुसार, इसके अलावा देश काल के अनुसार, यानी कि आप जिस भी एरिया में रहते हैं वहाँ का टेम्परेचर कैसा है। कई कई जगह ऐसे है माइनस डिग्री टेम्परेचर होते हैं, वहाँ पर अगर मैं कहूँ आप ठंडे बर्फ़ वाले पानी से नहाइए तो तो नुकसान ही करेगा। तो किसे कब और किस प्रकार से ठंडा पानी लेना है या गर्म पानी लेना है, इसके ऊपर हम डिटेल्स में एक वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी नहाने के सही तरीके के बारे में। इसी प्रकार से और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।